डाइजिन क्यूक रिलिफ प्रोम एसीडिटी एंड गैस यह एक एंटासीड एंटी गैस जेल है जो की मिन्ट फ्लेवर में है 200 ml की बोतल में रहता है तता इसका MRP की बात करें तो इसका MRP 115 रुपीज 200 ml की बोतल में रहता है तो यह डाइजिन जेल कब दिया जता है तता इसको यूज करने से क्या बेनिफिट मिलता है और कब तक इसको लेना परता है और डॉक्टर के दुआरा क्या-क्या किस-किस पेशन को रिकमेंडेट किया जाता है तो कंप्लिट जानकर इस वीडियो में मैं बताऊंगा तो वीडियो को स्टार्ट करते एक चोटासा इ रिलिफ में फ्लेवर में है जो 200 ओरल जेल है जिसका MRP 115 और 450 रुपीज जो कि ओरल जेल है उसका MRP 153 रुपीज है तो आपको बैटर रहेगा कि 450 ml में ही लेने का है अगर डाक्टर ने आपको जादा टाइम तक रिकमेंडेट किया है तो यह हैल्प करता है जो कि स्टोमक मे एसीडिटी होता है उसको कम करता है तता रिलीफ प्रोवाइड करता है बोक्तिंग एंडिगेस्टिंग एंड एसीडिटी के अंदर तता यह ट्रीटमेंट करता है गेस को कम करता है इस्टोमक के अंदर डाइजिन जो कि प्रोवाइड करता है एसीडिटी और गेस से तता य को लांग-लास्टिंग के लिए रिलीट के लिए यूझ किया जाता है तता इसकी और हैंडी बोटल में रखता है जिसको रखते आप कहीं भी ताकि ने के और फ्लेवर यह Tucson Salt और दूसरा इसका औरेंज आता है तता मिक्सेट फ्रूट फ्लेवर आता है इसके अंदर कंटेंड की बात करें तो इसके अंदर कंटेंड इधर लिखे हुए इसके अंदर मेगनेसियम हाइड्रो ऑक्साइड 180 mg डाला गया है सी मीती कों आईपी 50 mg डाला गया है सॉडियम कारबोक्सी मिताइल सैलूलोज आईपी 100 mg डाला गया हैués और अलुमिनियम हैड्रोकसाइड जेल 830 mg डाला गया है तो इसका benefit के बारे में जाने के तो इसको stomach acidity relief में काम किया जाता हूँ और stomach के irritation में इसको use किया जाता है तता extra gas होती है उसमें काम किया जाता है तता यह overall reduce कर देती है acidity level को stomach में जब भी आप office से आते हो सारे दिन बैटे बैटे रहते हो तो आपके अंदर gas हो जाता है आप exercise वगरा नहीं करते हो तो इसको लेने से आपके जो gas होती है उसको कम हो जाएका आपके stomach तो आप रात को आपको अच्छी से नीन आ जाएका इसको लेने से तता इसका dose doctor के दुवारा में decide किया जाता है जैसे कि adult में 10 ml में two spoon दिया जाता है तता बच्छों में doctor के दुवारा recommended किया जाता है तो इसको जब भी आप purchase करें तो इसके label को अच्छी तरह से पढ़ ले इसको बच्छों से थोड़ा दूर रखे तता इसको storage जहां पे रखते हो आप अच्छी तरह से रखे बॉट के दुवारा बनाए चाबता है तता इसका MRP 115 रूपीज है तो इस product के बारे में फिर भी आपको कुछ भी डाउट रहे तो आप हमारे comment section में पूछ सकते हो अधरवाई जो description में email ID वहाँ पूछ सकते हो ताकि मैं जल्दी से जल्दी reply करके आपका डाउट क्लि कर दो सकते हैं जल्रकी कर दो सकते हो नहीं है जल्रकी